rai हेलो फ्रेंग्स वागत है आप सबका हमारे चैनल में तो आज हम बनाएंगे परवल का फरुवार तो हम ताजा परवल लेकि हैं और चिल्का यह छह तेजीने, प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हम ब пойpo करें तो आपनों हमारे वीडियो को देखिए, इंजॉई कीजिए, कुछ सीखने को भी मिलेगा, तो इस तरह से हमको परवल को उपर वाला हिसा को छिलका को हटा लेना है, तो देखिए सारे परवल के छिलके को हटा लिये हैं, और हटाने के बाद इसका जो दोनो जो हिस्सा है, इस को हमको काट के हटा लेना है, तो इसको हम बैठी के मदद से हटा लेंगे, इस तरह से हमको दोनों साइड को काट लेना है, तो सारे परवल को हम काट लेंगे इस तरह करके, तो देखिए, इस तरह से काट लिये हैं, और छिलका भी हटा लिये हैं, तो अब हम ये चाकू के तो इस तरह से हमको अंदर वाला जो उसका हिस्ता है वह हमको चमच से निकाल लेना है धीरे से हमको परवल होई करना है ज्यादा जोड लगाने से परवल तोट जाता है तो इस तरह से हमको धीरे धिरे करके निकाल लेना है तो इस तरह से हमको अंदर वाला हिस्ता को निकाल लेना है ताकि हम मसाला तियार करेंगे तो यहां देखिए सारे परवल के अंदर वाला को निकाल लिया है अब इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे तो इसमें मसाला भी यड़ करना है तो मसाला में दो छोटे छोटे लसून और मिर्च और अद्रब और जीरा और कोल्की थोड़ा सा दो चार दाना कोल्की सब को ले करके अगर आपके बस गरम मसाला हो तो जो में टाइप कर रहता है उसको भी आप दुगंद के लिए गाव सकते हैं तो इसको हम हलका पाने लेकर भीसी में पीस लेंगे तो यहां देखी हम पीस लिए है अब इसमें हम प्याज भी एड़ करेंगे तो क्योंकि फ्राइ करना है तो यहां पड़ा साइज का एक प्याज ले लिए और इसको हमको छोड़ा-छोड़ा साइज में काटना है तो यहां हम काट लिए है प्याज को और कढ़ाई में तेल गरम करना है ताकि उनकी मसाला को बेतियार करना है प्राइ करके परवल के अंदर डालना है और यहां बेदिये परवल को एक बात होएता है जब बनाने भी टाइम है और अभी साफ करने के बाद थोड़ाई था पाने में धो लेंगे ताकि परवल और अच्छा सी साफ हो जाए और दर तेल भी गराम हो गया मेरा तो प्याज को अच्छा से फ्राइ कर लेंगे लाल हो जाएगा अच्छा से तब हम वो जो पीज के रखे हैं मसाला को उसको एड़ करना है और मसाला में कलरिंग के लिए हल्दी और स्वाद अमसार नमक देना है तो यहां मेरा मसाला फ्राइ हो गया तो यहां मेरा मसाला फ्राइ हो गया है अब इसको हमको परवल के अंदर डालना है तो यहां देखिए हम परवल के अंदर डालना है तो यहां देखिए हम परवल के अंदर डालती है परवर के अंदर अब इसको हम हम दीमी आश में फ्राइब करेंगे तेल को गरम होने किल्की चढ़ाएं तो यहां हमरा करला अब परवर सब प्राइब करना है यहां देखिये थे भी आश में फ्राइब कर रहे हैं कि इसको हुंको हर एक साइड में प्राइ करना है तुमा फ्राइ हो गया है और फिर चड़ाया है और फ्राइ हो गया है इसी तरह से सारे